Hello everyone, welcome to wifistudy which are part of Unacademy group. दोस्तों, railway group d के लिए एक और नया प्रैक्टिस सेट में लेकर आ गया हूं। जैसे कि आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उसी प्रकार के क्वेश्चन आज इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो प्लीज़ पूरी एंड तक देखिएगा इस वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। टेलीग्राम Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे आप लोगों को हर एक स्पेशल क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाता है। ठीक है, ये मेरी स्पेशल क्लासेस के टाइमिंग है, इनको नोट कर सकते हैं। प्लस Subscription के सारे बेनिफिट जैसे कि live classes, structured course, weekly test, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं जब भी आप किसी भी कैटेगरी में प्लस Subscription ज्वाइन करते हैं। यूज करिएगा कोड STUDY10, इससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। Let's crack दोस्तों मिशन एसएससी विद Unacademy में इसमें एनरोल कर सकते हैं। बहुत सारे आपको जो है फीचर मिलने वाला है इसमें, आप देख सकते हैं। और जितने भी नए बैचेज हैं वो सारे मिल जाएंगे। नोट्स भी अभी आपको मिल जाएंगे। ये एक नया ही फीचर ऐड किया गया है Unacademy की तरफ से, जिसमें आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे दोस्तों। ठीक है, इनकी हार्ड कॉपी भी मिल जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। आइकॉनिक जो बच्चे होंगे जिन्होंने आइकॉनिक Subscription ज्वाइन किया है, बट जो प्लस वाले होंगे उनको भी मिल जाएंगे। ठीक है, उनको पीडीएफ की फॉर्म में मिल जाएंगे। सिलेक्शन दोस्तों आपका संकल्प बैच स्टार्ट हो गया है एसएससी सीजीएल के लिए। साथ ही साथ मतलब होने वाला है अट्ठारह तारीख को लक्ष्य बैच अट्ठारह तारीख को स्टार्ट होने वाला है। Complete batch on general studies, ठीक है, ऑल एसएससी एग्जाम, ये भी अट्ठारह अगस्त से स्टार्ट हो रहा है। और प्लस आइकॉनिक दोनों के लिए आपको कोड STUDY10 ही रखना है। इसके अलावा आइकॉनिक के जो फीचर होते हैं, priority in doubt solving, priority in live classes, बाकी आप डिटेल में देख सकते हैं। दोस्तों टेस्ट सीरीज सारी फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप लगा सकते हैं एसएससी कैटेगरी और railway कैटेगरी में। और रेज अ हैंड करके आप लाइव क्लास के दौरान सारे डाउट पूछ सकते हैं और उसके बाद भी आप अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, विंध्या और सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच बहने वाली नदी कौन सी है? आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों ये नदी है नर्मदा, यानी कि ऑप्शन यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है, खालिस्तान का उपयोग करके ओजोन का पता लगाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताइएगा क्या होगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका एच जी, यानी कि आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, मरकरी। ठीक है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ज्यूरिख जिसे यूरोप की वित्तीय राजधानी के रूप में जाना जाता है, किस देश में स्थित है? ज्यूरिख जिसे यूरोप की वित्तीय राजधानी के रूप में जाना जाता है, ये स्थित है दोस्तों स्विट्जरलैंड में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है?
तो मेरे प्यारे दोस्तों, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान स्थित है करनाल में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होने वाला है। क्वेश्चन है, साल जंगलों का सबसे बड़ा आरक्षित क्षेत्र पाया जाता है। तो ये पाया जाता है पूर्वी प्रायद्वीप यानी कि ईस्टर्न पेनिनसुला। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। दोस्तों, संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी कौन सी है? Which of the following is the capital of United Arab Emirates? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अबू धाबी, यानी कि सी आपका सही आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन जर्मन एयरलाइन है? Which of the following is the German airline? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है लुफ्थांसा, यानी कि ऑप्शन आपका ए करेक्ट आंसर होएगा। ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, बहुत कम तापमान के उत्पादन, नियंत्रण और अनुप्रयोग से निपटने वाले विज्ञान के रूप में जाता है। दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा क्रियोजेनिक्स, यानी कि ऑप्शन आपका ये राइट आंसर होएगा। ठीक है, तो ये याद रखना है। क्वेश्चन आता है, लेनिश्री एक उच्च उपज वाली जो बीज है कि एक किस्म है, ये आपको बताना है किसकी एक किस्म है ये बीज। तो ये दोस्तों चावल यानी कि राइस की एक किस्म है, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। दोस्तों, मणिपुर की किस देश की सीमा पर स्थित है? मणिपुर किस देश की सीमा पर स्थित है? तो मणिपुर स्थित है म्यांमार की सीमा पर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी होने वाला है। क्वेश्चन है, पृथ्वी पर मौसम का परिवर्तन निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? पृथ्वी पर मौसम का परिवर्तन निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से क्या इटली की मुद्रा है? Which of the following is the currency of Italy? दोस्तों, इटली की मुद्रा है यूरो, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन है, सार्क का मुख्यालय किस शहर में स्थित है? The headquarter of SAARC is located in which city? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा काठमांडू में, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है, भारतीय railway का निम्नलिखित में से कौन सा संयंत्र या संस्थान कपूरथला में स्थित है?
तो ये स्थित है रेल कोच फैक्ट्री, यानी कि option C is the right answer. Sitara Devi निम्नलिखित में से किस नृत्य शैली का एक भोज है? दोस्तों सितारा देवी जो है ये आपका कथक नृत्य शैली का एक भोज है, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर होगा। दोस्तों बिलियन शब्द निम्नलिखित में से किसकी अभिव्यक्ति है? तो बिलियन शब्द जो है ये 100 करोड़ को प्रेजेंट करता है, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। दोस्तों 9 डिग्री चैनल अलग करता है। देखिए यहाँ पे 8 डिग्री चैनल जो है वो मिनिकोई और मालदीव को द्वीपों को अलग करता है, जबकि 9 डिग्री चैनल जो है दोस्तों वो मुख्य लक्षद्वीप समूह से मिनिकोई द्वीप को अलग करता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर इनमें से कोई नहीं होगा, यानी कि D is the right answer. लिखित अभिलेखों का अध्ययन और उनकी प्रामाणिकता के रूप में जाना जाता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा क्रोनोलॉजी, यानी कि कालक्रम इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है दो गंतव्य गुवाहाटी और इम्फाल द्वारा जुड़े हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा केवल एयरवेज और roadways, option C is the right answer. Question है दूध के घनत्व को निम्नलिखित में से किसके द्वारा मापा जा सकता है? तो दूध के घनत्व को निम्नलिखित में से किसके द्वारा मापा जा सकता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों लैक्टोमीटर हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. ठीक है भाई, तो देखिए ढाई बजे दिन में और रात में ग्यारह बजे दो स्पेशल क्लासेस हो रही है अनअकैडमी पर। इन दोनों क्लासेस का लिंक आपको सौरभ मलिक ऑफिशियल टेलीग्राम पर मिल जाएगा, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, स्वेतलिंग कप किसके साथ जुड़ा हुआ है? अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो कमेंट बॉक्स में बताते रहिएगा। दोस्तों स्वेतलिंग कप जो है ये जुड़ा हुआ है दोस्तों आ, बिल्कुल टेबल टेनिस मैन, सॉरी ये गलत लिखा है, हिंदी में गलत लिखा है दोस्तों, इंग्लिश में सही लिखा है, टेबल टेनिस मैन से जुड़ा हुआ है। तो ये आप लोगों को याद रखना है दोस्तों, ठीक है। चलिए जी, दूसरा क्वेश्चन आता है, बैलून और एयरशिप में आमतौर पर किस गैस का उपयोग किया जाता है?
तो बैलून और एयरशिप में दोस्तों आमतौर पर जो गैस का यूज किया जाता है वो कौन सी गैस होती है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हीलियम, यानी कि B is the right answer. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, ड्रिबलिंग शब्द का प्रयोग निम्नलिखित में से किस खेल में किया जाता है? तो ड्रिबलिंग शब्द का जो प्रयोग है दोस्तों वो किस खेल में किया जाता है? बहुत बढ़िया, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बास्केटबॉल में किया जाता है दोस्तों, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में भारत का सबसे ऊंचा पर्वत है? तो जल्दी से आंसर बताइएगा, भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में भारत का सबसे ऊंचा पर्वत है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा खंगचेनजोंगा राष्ट्रीय उद्यान में, यानी कि राइट आंसर इज बी, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और यह है दोस्तों सिक्किम में स्थित है, ये जरूर याद रखिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, अर्जुन पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? अर्जुन पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1961 में, ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार पूर्व राष्ट्रपति के सम्मान में दिया जाता है। तो जल्दी से आंसर बताइएगा। बिल्कुल दोस्तों, देखिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार एक वार्षिक पुरस्कार है जो कि फिलीपींस के पूर्व राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे के सम्मान में ईमानदारी लोगों के लिए दिया जाता है दोस्तों। ठीक है ना, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, बंकर किस खेल से संबंधित है? तो बंकर दोस्तों संबंधित है गोल्फ से, तो राइट आंसर इज बी, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन आता है बी I R D किसके लिए है? तो ये दोस्तों इसकी फुल फॉर्म क्या है? Bankers institute of rural development. ठीक है भाई, तो राइट आंसर इज बी, ये भी आप लोगों को याद रखना है। दोस्तों एस पी फाइव हंड्रेड क्या है? तो एस पी फाइव हंड्रेड है दोस्तों यूएसए का स्टॉक एक्सचेंज, यानी कि स्टॉक एक्सचेंज ऑफ यूएसए। ठीक है, नेक्स्ट है हाफ नेल्सन का इस्तेमाल आमतौर पर किस खेल के लिए किया जाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रेसलिंग के लिए, यानी कि कुश्ती के लिए किया जाता है। क्वेश्चन है खालिस्तान द्वारा प्रकाशित वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट आपको बताना है।
इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा uninhabited is the right answer, ये आपका सही आंसर हो जाएगा। सी I S का मुख्यालय कहाँ स्थित है दोस्तों? सी I S का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है मॉस्को रशिया में। तो राइट आंसर इज बी, ये आप लोगों को याद रखना है। किस स्टॉक एक्सचेंज का उपनाम बिग बोर्ड है? तो बिग बोर्ड दोस्तों जो किस स्टॉक एक्सचेंज का नाम है ये आपसे पूछा जा गया है, तो न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज का। ठीक है, तो right answer is option A, ये आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द टेबल टेनिस के, के खेल से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा penhold grip is the right answer, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है ब्रुंडी की मुद्रा क्या है? तो ब्रुंडी की मुद्रा क्या है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ब्रुंडी फ्रेक, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, और यहाँ की राजधानी है गिटेगा। ठीक है जी, चले दो नदियों के बीच उपजाऊ भूमि को क्या कहा जाता है? तो इसको दोस्तों दोआब कहा जाता है, तो ये भी आप लोगों को याद रखना है। ऐसे खेलों को किस शहर में सबसे अधिक बार आयोजित किया गया? तो सबसे अधिक बार ऐसे खेलों को जो आयोजित किया गया वो बैंकॉक में किया गया है, तो यह भी आप लोगों को याद रखना है। मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो अगर सेल्सियस में बात की जाए दोस्तों तो 37 डिग्री सेल्सियस इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और अगर फ़ारेनहाइट में बात की जाए तो 98.6 फ़ारेनहाइट हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री बंदरगाह नहीं है? तो कैरो दोस्तों एक समुद्री बंदरगाह नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्क स्पेनिस्पिक किस खेल कार्यक्रम से संबंधित है? तो ये संबंधित है शूटिंग से, यानी कि राइट आंसर इज बी. ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट पीडीएफ पे चलते हैं। और दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे दो स्पेशल क्लासेस हैं, इनको भी अटेंड करना शुरू करिए। और देखिए गाइज, एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि अनअकैडमी पर आपको मिल जाता है, जहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video, मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए अनअकैडमी पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, अनअकैडमी प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.